Hello everyone, welcome to this amazing platform of our channel PANACEA for Competitive Examinations and I am Piyush. तो अभी आपका Delhi Police Constable का 27 November के अभी आपके सारे के सारे एग्जामिनेशन Shift 1, Shift 2 और Shift 3 के खत्म हो चुके हैं। और यहाँ पर हम बात करने वाले हैं आपके जो भी जीके के क्वेश्चंस पूछे गए हैं अभी आज के एग्जामिनेशन में 27 November के, और उसके साथ में हम इसकी एक्स्ट्रा डिटेलिंग भी देखेंगे, यानी कि ऐसे क्वेश्चंस जो कि आपके और आगे बन सकते हैं आने वाली शिफ्ट में, और उसके साथ आपको क्या-क्या चीज़ें और पता होनी चाहिए। आपका कोई भी देखो, अगर आपने ऑब्जर्व किया होगा सीपीओ के एग्जामिनेशन को, सीएचएसएल के एग्जामिनेशन को, सिलेक्शन पोस्ट के, इन सबका मैंने एनालिसिस करवाया था, और कहीं ना कहीं क्वेश्चंस आपके फिर वही रिपीट हो रहे हैं एक दो दिन के बाद जो आपके पहले आ चुके हैं, उनसे रिलेटेड क्वेश्चंस रिपीट होने लगते हैं, उनके एक्स्ट्रा फैक्ट के हिसाब से चीज़ें आने लगती हैं। ठीक है, तो ये सेशन आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। बिल्कुल एक एक बात को बहुत ही ध्यान से सुनना, क्योंकि हम यहाँ पर बहुत ही अच्छी अच्छी चीज़ें समझने वाले हैं। आपके जो जो क्वेश्चंस आए थे और वो सारे के सारे यहाँ पर आपके परफेक्टली रियल एंड जेन्युइन है, और जिन बच्चों ने एग्जामिनेशन दिया है वो नीचे कमेंट करके ही बताना ये क्वेश्चन आए थे कि नहीं आए थे। ठीक है, और यहाँ पर और जिन बच्चों का आने वाली शिफ्ट में एग्जामिनेशन है उनके लिए तो मस्ट वॉच है ही सही। ठीक है, तो चलो खैर अब हम इन क्वेश्चंस को शुरू करते हैं। सबसे पहले मैं आपको Shift 1 के क्वेश्चंस बताऊंगा। ठीक है, Shift 1 में आपके कैसे क्या क्वेश्चंस आए थे, और यहाँ पर हम Shift 1 के लमसम 47 टू 48 क्वेश्चंस यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं। तो ऑफकोर्स आपके लिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो गई सही। ठीक है, तो एक एक करके देखते हैं। यहाँ पर आपका पहला क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं तो आपका पीएम स्वनिधि योजना से क्वेश्चन बना था। किससे बना था भाई? पीएम स्वनिधि योजना से। पीएम स्वनिधि योजना, तो समझते हैं भाई पीएम स्वनिधि योजना होता क्या है। इसमें जो भी आपके रेहड़ी वाले यानी कि जो स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं ना, क्या होते हैं आपके जो स्ट्रीट वेंडर्स, यानी कि जो आपके रोड पर आपने रोजमर्रा के काम में जाते लोग देखे होंगे, आपका ठेले वाले होते हैं, स्ट्रीट वेंडर्स होते हैं जो सड़क पे घूमते रहते हैं, उनको दस हजार रुपए का लोन दिया जाएगा। कितने साल के लिए? तो एक साल के लिए। ठीक है, 1 ईयर के लिए उन्हें दस हजार रुपए का लोन दिया जाएगा इस योजना के अंतर्गत। अब यहाँ से आपका एक क्वेश्चन और इंपॉर्टेंट बनता है कि भैया ये जो पीएम स्वनिधि योजना है ना, इसका फुल फॉर्म क्या है? तो देखो पीएम का तो मतलब प्रधानमंत्री हो गया, अब स्वनिधि का आपको फुल फॉर्म पता होना चाहिए। स्वनिधि में देखो एस से आपका क्या हो जाता है, स्ट्रीट हो जाता है, वी से हो जाता है आपका वेंडर, फिर आपका एन से क्या होता है, देखो पीएम हो गया, ये आपका पीएम से तो प्रधानमंत्री हो गया, स्ट्रीट वेंडर, देन आपका ये जो एएन है ना, ये तो एएन से हो जाता है आपका आत्मनिर्भर। ठीक है, क्या हो जाता है, आत्मनिर्भर। फिर आगे आपका है ये आत्मनिर्भर स्कीम, इसको हम बोल देते हैं। क्या हो गया आपके स्ट्रीट वेंडर आत्मनिर्भर, यहाँ पर आप निधि, ठीक है ना, निधि योजना, ये आपकी इस नाम से इसका ये फुल फॉर्म है। तो इसको भी आप क्या करेंगे यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। अच्छा, एक बात और इन्होंने क्या बोला है कि हम अपना 2022 तक इनका जो टारगेट है वो ये है कि ये 50 लाख से ज्यादा, 50 लाख से ज्यादा स्ट्रीट वेंडर्स को ये अपना प्रोवाइड करवा देंगे लोन वगैरह। ठीक है, तो ये क्वेश्चन आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब देखो एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर आया था जो आपका दामेक जो आपका धामेक स्तूपा है, ठीक है ना, धामेक स्तूपा से आपका एक क्वेश्चन बना था कि ये कहाँ पर है, तो इसके बारे में भी हम फटाफट से बात करते हैं। यहाँ पर मैं आपके लिए लिख देता हूँ कि जो आपका धामेक स्तूपा है, तो धामेक स्तूपा आपका कहाँ पर सिचुएटेड है, तो ये क्वेश्चन आपका आया था, ये सिचुएटेड तो है कहाँ पर, सारनाथ में। सारनाथ आपका कहाँ पे, तो ये तेरह किलोमीटर दूर है वाराणसी से, ठीक है, वाराणसी से थर्टीन किलोमीटर दूर है सारनाथ, वहां पर आपका धामेक स्तूपा सिचुएटेड है। अब आपको ये पता होना चाहिए धामेक स्तूपा किसने बनवाया, तो इसे बनवाया था सम्राट अशोका ने। किसने बनवाया था? सम्राट अशोका, ठीक है। किसने बनवाया भाई? सम्राट अशोका, जो कि क्यों कौन से, अगर मैं बात करूं कौन से क्लैन से ये आपके एसोसिएटेड थे, तो मौर्य किंग थे ये, ठीक है। क्या थे ये? एक मौर्य थे। तो इन्होंने किसको बनवाया भाई? धामेक स्तूपा को बनवाया। अब एक और इंपॉर्टेंट बात, इन्होंने कब बनवाया ये, तो इन्होंने ये बनवाया 249 बीसीई में। कब बनवाया? 249 बीसीई में। और अगेन ये भी आपका एक तरीके से बुद्धिस्ट स्तूपा ही था, ठीक है। कौन कैसा था ये आपका? एक बुद्धिस्ट स्तूपा। अगर आपका ये क्वेश्चन आ जाता है जो धार्मिक स्तूपा है वो किससे रिलेटेड है, तो, तो बुद्धिज्म से आपका ये रिलेटेड है। एक बात और यहाँ पर, अगर आपसे क्वेश्चन ये आ गया ना कि इससे पहले आपको पता है भाई सारनाथ में आपके आ, ये जो है आपका सारनाथ स्तूपा हो गया, सारनाथ का स्तूप भी तो बना हुआ है वहां पर, सारनाथ स्तूपा हो गया, सांची स्तूपाज हो गए, तो ये जो स्तूपा है ना ये इससे पुराने हैं, बाद में आपका धार्मिक स्तूपा बनाया गया, ठीक है। तो बस इसके बारे में इतनी बातें ध्यान में रखो, अगर इससे रिलेटेड क्वेश्चन आएगा। अभी आपका ये आया है कि कहाँ पर है, सारनाथ में है। अब आपसे ये आ सकता है कि ये किसने बनवाया, तो सम्राट अशोका ने बनवाया। कौन से रीजन से आपका एसोसिएटेड है, तो बुद्धिज्म से आपका ये एसोसिएटेड है। क्वेश्चन क्लियर हो गया। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। यहाँ पर आपका क्वेश्चन नंबर थ्री देखो भाई फटाफट से। तो मढ़ई फेस्टिवल आपका कहाँ पर मनाया जाता है, ये क्वेश्चन आया था। देखो कौन सा फेस्टिवल है ये आपका, मढ़ई फेस्टिवल आपका कौन से स्टेट में हम इसे मनाते हैं, तो मढ़ई फेस्टिवल आपका मनाया कहाँ पर जाता है, छत्तीसगढ़ में मनाया जाता है। अब इससे रिलेटेड आपको एक बात और ध्यान में रखनी है, कौन सा कबीला, कौन सा ट्राइब इस फेस्टिवल को मनाता है, तो ये एसोसिएटेड है गोंड ट्राइब से। कौन से ट्राइब से एसोसिएटेड है ये आपका, गोंड ट्राइब से एसोसिएटेड है। तो ये वाली ये वाली चीज भी आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट बन जाती है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा एक क्वेश्चन आपका ये आया था जो मैग्नस कार्लसन है, कौन है भैया? मैग्नस कार्लसन, आपने इनका नाम सुना ही होगा मैग्नस कार्लसन का। तो ये कौन सी कंट्री से एसोसिएटेड है, तो देखो ये हैं आपके नॉर्वे से, ठीक है ना। ये कौन से देश से एसोसिएटेड है, तो ये नॉर्वे से आपके ये नॉर्वेजियन जो है चेस मास्टर हैं, ठीक है। क्या है ये? चेस मास्टर हैं। अच्छा चेस मास्टर यानी कि ये जो है अपना कौन से गेम से रिलेटेड हो गए, तो ये चेस गेम से रिलेटेड हो गए। और ये कई बार ग्रैंड मास्टर का खिताब भी जीत चुके हैं, ठीक है। किसका खिताब जीत चुके हैं? ग्रैंड मास्टर का। और इन्होंने जो अपने इंडिया के विश्वनाथ आनंद हैं, कौन है भाई? विश्वनाथ आनंद। विश्वनाथ आनंद तो पता है ना, इंडिया की तरफ से जो इंडिया के सबसे पहले ग्रैंड ग्रैंड मास्टर है चेस में, इनके साथ में भी कई बार ये खेले हुए हैं चेस, ठीक है। तो ये चीज आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती है। और ये कुछ खास क्वेश्चन नहीं है, आपको लग रहा होगा मैग्नस कार्लसन कैसे पूछ लिया, तो अगर आप थोड़ा स्पोर्ट्स वगैरह पढ़ते हो तो इनके बारे में आपको पता होना चाहिए था। खैर अगले क्वेश्चन की बात करते हैं। तो आपका एक क्वेश्चन आया था जो पॉल कूट फेस्टिवल है, पॉल कूट फेस्टिवल।
पॉल कूट फेस्टिवल ये कौन से स्टेट में हम मनाते हैं? तो देखो फेस्टिवल से आपका ये बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन आ गया, अगर आपको याद हो तो सीपीओ में आपका एक क्वेश्चन बना था चापचार स्कूट, याद है आपको? चापचार कूट फेस्टिवल आपका कहाँ का है? ये क्वेश्चन आया था आपका सीपीओ में। तो देखो भाई पालकूट फेस्टिवल और चापचार कूट दोनों आप कहाँ पर मनाए, दोनों कौन से स्टेट में मनाए जाते हैं? तो दोनों के दोनों मिजोरम स्टेट में मनाए जाते हैं, ठीक है ना। अब अगर आपसे इस क्वेश्चन में ना थोड़ा सा और इन्होंने अगर बढ़ा चढ़ा के पूछी चीजें तो ये पूछ सकते हैं कि पालकूट फेस्टिवल जो है ना आपका, ये कब, ये आपका पोस्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है या फिर आपका ये प्री हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है। अच्छा, पोस्ट हार्वेस्ट और प्री हार्वेस्ट क्या होता है आपका, ऐसे क्वेश्चंस ना आपके आ चुके हैं एसएससी के ही एग्जाम में, सिलेक्शन पोस्ट में। तो मैं आपको ये बताता हूँ, देखो जो आपका पॉलकूट फेस्टिवल है ना, वो जो स्ट्रॉ की खेती होती है, एक स्ट्रॉ की खेती होती है, उस खेती के बाद में, यानी कि जब उस खेती की कटाई हो जाती है ना, उसके बाद में इस फेस्टिवल को मनाया जाता है, ठीक है। तो पॉलकूट फेस्टिवल कैसा है आपका, पोस्ट हार्वेस्ट फेस्टिवल है, यानी कि जब उसकी कटाई वगैरह हो जाती है तब हम इस फेस्टिवल को मना लेते हैं मिजोरम में, ठीक है। तो ये बात समझ में आ गई। अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। देखो अब नेक्स्ट वाला क्वेश्चन की अगर मैं आपसे बात करूं तो एक क्वेश्चन आपका ये पूछा गया कि जो लोटिया आपका लोक, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ, ये जो आपका लोटिया म्यूजिक है, यानी कि ये जो लोटिया म्यूजिक है आपका कौन से स्टेट से रिलेटेड है? तो देखो ये आपका म्यूजिक कौन से स्टेट से रिलेटेड है, ये है राजस्थान से। किससे रिलेटेड है? राजस्थान में आपका लोटिया म्यूजिक फेमस है। अब इसमें होता क्या है ना कि कई सारी औरतें क्या करती हैं, लोटा, लोटा पता है सबको, लोटा तो पता होगा जिससे पानी पीते हैं, बड़ा सा बर्तन ऐसा होता है। तो उस क्या करती हैं उसमें आप लोटा, ये जो औरतें वगैरह होती हैं, जो लेडीज होती हैं, वुमेन्स होती हैं, वो लोटा और कलश लेकर के आती हैं और उनको क्या करती हैं, जो पॉन्ड होते हैं ना, आपने देखा होगा राजस्थान में कई सारे पॉन्ड्स और वेल्स होते हैं, उसमें से पानी निकाल के इसमें भरती हैं और उनको क्या करती हैं, फ्लावर से सजा लेती हैं, फ्लावर से सजा लेती हैं और घर पर उनको लेकर के चली जाती हैं। बस आपका ये होता है लोटिया में। और बेसिकली ये आपका जो है एक म्यूजिक आपका वहां पर बजता है, ये सॉन्ग होता है, ठीक है। लोटिया ना आपका एक सॉन्ग होता है, ठीक है ना। क्या होता है, ये आपका एक सॉन्ग होता है, उसको गाते हुए ये क्या करती हैं, इस फ्लावर वगैरह डाल के इसको गाते हुए अपने घर तक जाती हैं। कहाँ पर ये आपका होता है, ये आपका राजस्थान में होता है। अगर आपको इसके बारे में जानकारी चाहिए तो जो अपना इंडिया की सीसीआरटी की वेबसाइट है, सीसीआरटी इंडिया, C C R T India dot G O V dot in, वहां पर ये बिल्कुल साफ साफ शब्दों में दिया गया है। अब बच्चे ना परेशान हो जाते हैं क्वेश्चन कहाँ से फंस रहे हैं। ये ना सारे के सारे मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ ऑथेंटिक चीजों पे बिलीव रखा करो, और मैं आपसे हमेशा बोलता हूँ कि जो भी आपको म्यूजिक पढ़ना हो, फोक डांस पढ़ना हो, तो आप जो गवर्नमेंट की वेबसाइट है ना उस पर ऑलरेडी उन्होंने बता रखा है हमारे यहाँ पे कितने क्या है। तो आप अगर इस वेबसाइट पे जाओगे C C R T India dot G O V dot in, तो यहाँ पर आपको बहुत सारे फोल्क डांसेस हो गए, म्यूजिक हो गए, फोल्क म्यूजिक्स हो गए, कौन कौन से स्टेट से रिलेटेड है, क्या होता है उसमें, ये सारी की सारी बातें बताई गई हैं। तो एक बार जाकर के देखो उन्हें, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन रहा आपका, देखो भाई ये कि इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था कि आपका यहाँ पर एक हाँ आपका यहाँ पर एक चित्रकूट जलप्रपात है, यानी कि यहाँ पर आपका क्या है, चित्रकूट, चित्रकूट वाटरफॉल है, ठीक है, चित्रकूट वाटरफॉल है। तो ये कौन से स्टेट में पड़ता है, ठीक है, तो चित्रकूट वाटरफॉल आपका कहाँ पर है भाई, छत्तीसगढ़ में है। अब इसके बारे में आप दो तीन बातें समझो। ये चित्रकूट वाटरफॉल कौन सी रिवर पे है, तो ये है इंद्रावती रिवर पे। कौन सी रिवर पे है ये आपका, इंद्रावती रिवर पे है। पहली बात तो ये हो गई। अब ये जो इंद्रावती रिवर है ना, ये एक ट्रिब्यूटरी है। ये क्या है, एक ट्रिब्यूटरी है। कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरी है, ये है गोदावरी रिवर की ट्रिब्यूटरी। कौन सी रिवर की ट्रिब्यूटरी है, गोदावरी रिवर की ये ट्रिब्यूटरी है, ठीक है। क्लियर हुई ये बात, समझ में आ गई। तो ये क्वेश्चन आपका आया था। तो क्वेश्चंस का लेवल ना काफी बढ़िया जा रहा है जीके में, एंड जहां तक मैं आपको एक्चुअली मैं बताऊं तो मुझे नहीं लगता ज्यादातर बच्चों ने ऐसे क्वेश्चंस कर पाए होंगे। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूं कि नहीं किए होंगे, बट मोस्टली, मोस्टली बच्चों, बच्चे जो है इस चीज में कंफ्यूज हुए होंगे। ऑल राइट, तो अब आपका एक क्वेश्चन यहाँ पर यह पूछा गया था कि दैमाबाद, ठीक है ना, दैमाबाद जो विलेज है, दैमाबाद विलेज आपका कहाँ पर है, दैमाबाद विलेज। और ये आपका काफी ज्यादा यहाँ पर इसकी हेरिटेज वैल्यू की अगर मैं बात करूं, काफी ज्यादा हेरिटेज वैल्यू है इसकी। तो दैमाबाद विलेज आपका कहाँ पर है, ये पूछा गया। तो दैमाबाद विलेज आपका है महाराष्ट्र में। कहाँ पर है ये आपका, महाराष्ट्र में है, ठीक है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। एक बात तो ये हो गई। अब दूसरी बात यहाँ पर आपको ये पता होना चाहिए, अब जो दैमाबाद है ना, ये कौन सी नदी के किनारे है, ये है आपका प्रवरा रिवर के किनारे। कौन सी रिवर के किनारे पे है, प्रवरा रिवर। और ये प्रवरा रिवर अगेन, ये जो आपकी प्रवरा रिवर है ना, ये अगेन ट्रिब्यूटरी है। ये कौन सी नदी की ट्रिब्यूटरी है, ये है गोदावरी रिवर की ट्रिब्यूटरी। कौन सी रिवर की है, गोदावरी रिवर की ट्रिब्यूटरी है। समझ में आई मेरी बात? तो इस बात को भी ध्यान में रखना, ठीक है। तो इस टाइप के क्वेश्चंस भी आपके देखने को काफी ज्यादा मात्रा में मिल रहे हैं। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, क्वेश्चन नंबर हम नाइन्थ देखते हैं यहाँ पर फटाफट से। तो देखो यहाँ पर आपसे क्या कि कुछ आपके पास गिवन ऑप्शन है, उसमें से आपको रबी क्रॉप बताना था कि इनमें से रबी क्रॉप कौन सी है। तो मैं आपको फटाफट से यहाँ पर ये बताता हूँ रबी क्रॉप कौन कौन सी होती है इंपॉर्टेंट, और आपकी खरीफ क्रॉप कौन कौन सी होती है, ठीक है। तो देखो इंपॉर्टेंट रबी क्रॉप में आपका आ जाता है वीट, यानी कि गेहूं हो गया, फिर आपका यहाँ पर बार्ले आ जाता है, ओट्स आ जाते हैं, ठीक है, बार्ले हो गया। अच्छा, इन सबका आप स्क्रीनशॉट लेते जाना या फिर लिखना हो लिख लेना, लेकिन आप एग्जाम में आपका ये क्वेश्चन कहीं ना कहीं रिपीट करेगा, और मैं इतने सारे बता दे रहा हूँ यहाँ पर आपको कि कहीं ना कहीं आपके लिए इंपॉर्टेंट तो है ही सही। मस्टर्ड हो गया, फिर आपका लिनसीड हो गया, ठीक है। अब अगर हम खरीफ क्रॉप की बात करते हैं तो यहाँ पर आपका राइस हो जाता है, मेज हो जाता है, ठीक है। इसके बाद में आपका सोरघम, सोरघम आपका खरीफ क्रॉप होती है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। बाजरा आपका खरीफ क्रॉप होती है, बाजरा में कई बच्चे कंफ्यूज होते हैं। सोयाबीन हो गया, कॉटन हो गया, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट आपकी खरीफ क्रॉप्स हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए, और ये कुछ रबी क्रॉप्स हैं, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अब अगला क्वेश्चन आपका ये आया था कि आ, देखो आपको ना तीन नाम दिए थे कि बेवार, बेवार पेंदू, बेवार पेंदू और दहिया।
ये तीनों क्या है, है ना, आपसे ये पूछा गया था ये जो तीन आपके नाम हैं ये किससे रिलेटेड हैं, ये प्लांट है या फिर खरपतवार है या फिर एग्रीकल्चरल प्लांट है, ऐसा कुछ आपका ऑप्शन में रहा होगा। तो अब मैं आपको यहाँ पर बताता हूँ इसके बारे में बहुत सारी बातें। ये जो बेवार होता है ना, इस बेवार को ही बोलते हैं दहिया, और ये इन दोनों का एक ही नाम होता है, आपका एक ही ये ना, और होते क्या है मैं आपको पहले ये बताता हूँ, ये ना एग्रीकल्चरल ट्रीज होते हैं या फिर एग्रीकल्चरल प्लांट्स होते हैं। क्या होते हैं? खेती के कुछ प्लांट्स होते हैं। ये कौन से स्टेट में पाया जाता है? तो एमपी में, यानी कि मध्य प्रदेश में। अब बचता है आपका पेंदू, तो पेंदू को ना पोंदा पोदू के नाम से भी जानते हैं। किस नाम से जानते हैं? पोदू के नाम से जानते हैं। और ये आपका कहाँ पर पाया जाता है? आंध्र प्रदेश में, ठीक है। कहाँ पर पाया जाता है? आंध्र प्रदेश में। हो सकता है आने वाले आपके कुछ एग्जाम्स में आपसे ये पूछ लिया जाए कि बेवार या दहिया कौन से स्टेट से बिलोंग करता है, तो एमपी से। पेंदू या पोदू किससे बिलोंग करता है? तो ये आपका आंध्र प्रदेश से बिलोंग करता है, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं, इलेवेंथ वाला क्वेश्चन देखो। अब ये क्वेश्चन आपका आया था जो रेमन मैग्सेसे अवार्ड होता है ना, रेमन मैग्सेसे, रेवन मैग से और ये से, ठीक है, ये रेमन मैग्सेसे अवार्ड किसको नहीं मिला है, ठीक है, अवार्ड किसको नहीं मिला है, ऐसा आपसे क्वेश्चन था, यानी किसको नहीं मिला है। तो यहाँ पर आपके जो ऑप्शंस थे, मैं आपको ऑप्शंस एक बार बताता हूँ। चार आपके सामने ऑप्शंस है यहाँ पर। एक था किरण बेदी, किरण बेदी, एक था आपके सामने यहाँ पर रवीश कुमार, रवीश कुमार, फिर एक था आपके सामने यहाँ पर अरुण शौरी, अरुण शौरी था, और आपके सामने चौथा ऑप्शन था प्रशांत भूषण, ठीक है ना। क्या चौथा ऑप्शन था आपके सामने? प्रशांत भूषण। तो देखो ये जो ऊपर वाले एबीसी तीन है ना, इन तीनों को यहाँ पर रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिल चुका है। बताता हूं अभी आपको कौन आ, कलर को मैं एक बार चेंज करता हूं वापस से। तो किरण बेदी को यहाँ पर मिला है 1994 में। क्या मिला है? रेमन मैग्सेसे अवार्ड मिला है इनके एडमिनिस्ट्रेशन के लिए। किसके लिए मिला था इनको? एडमिनिस्ट्रेशन इनका काफी अच्छा है तो इसके लिए इनको मिला हुआ है। रवीश कुमार को पत्रकारिता के लिए मिला है, ठीक है ना। रवीश कुमार को आपको पता ही है 2019 वाला ही तो मिला है अभी आपका, इनको पत्रकारिता के लिए मिला है। अरुण शौरी की अगर हम बात करते हैं तो अरुण शौरी को भी आपका अवार्ड मिला हुआ है 1982 में लिटरेचर के लिए, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट हो गए आपकी बातें। हो सकता है कि आपसे पूछ ले कि आप किसको मिला हुआ है, तो प्रशांत भूषण को यहाँ पर रेमन मैग्सेसे अवार्ड नहीं मिला है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, आपका ट्वेल्थ वाला क्वेश्चन देखो यहाँ पे। तो ये आपका क्वेश्चन है सिबिल से रिलेटेड, यानी कि यहाँ पर आपसे पूछा गया था ये जो सिबिल है आपका किससे रिलेटेड होता है। तो देखो सिबिल आपका रिलेटेड तो होता है जो आपकी क्रेडिट हिस्ट्री होती है ना, आपने अभी तक क्रेडिट कार्ड वगैरह की जो हिस्ट्री होती है आपके आपके जो क्रेडिट कार्ड की हिस्ट्री होती है वो कहलाती है क्या? सिबिल। अच्छा मैं आपको एक बार सिबिल का फुल फॉर्म बताता हूँ, हो सकता है कि आपसे सिबिल का फुल फॉर्म पूछ लिया जाए। तो ये होता है credit information, credit information, credit information bureau limited, ठीक है। क्या होता है? Bureau limited. ये तो हो गया आपका किसका? सिबिल का फुल फॉर्म हो गया। अब ये जो सिबिल स्कोर होना है, ये जो सिबिल होता है ना, ये होता क्या है बेसिकली आपका एक स्कोर होता है।
और इसे जनरेट कौन करता है, बैंक इसको बनाता है, यानी कि ये जो भी आपका स्कोर रहेगा इसमें उसके अकॉर्डिंगली आपको यहाँ पर लोन देता है कोई भी बैंक। यानी कि अगर आप बैंक में लोन लेने जाओगे तो बैंक क्या मांगेगा आपसे, आपका सिबिल स्कोर मांगेगा, यानी कि आपकी क्रेडिट कार्ड की क्या हिस्ट्री रही है, आपने पैसा वगैरह पहले अगर उधार उठाया है तो आपने टाइम पे वापस दिया या नहीं दिया, कैसे दिया, तो ये सब पूरी की पूरी हिस्ट्री आपकी आपके सिविल स्कोर में रहती है और इसके अकॉर्डिंगली आपको लोन देता है कौन, बैंक। क्लियर है, समझ में आ गई मेरी बात? चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे यहाँ पर हम मूव ऑन करते हैं फटाफट से। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका देखो यहाँ पर पूछा गया था इंडिया में जो लिक्विडिटी है ना वो कौन मेंटेन करता है। देखो हम जरा नीचे आ जाते हैं यहाँ पे फटाफट से, देखो कौन सा क्वेश्चन हो गया ये अपना, ट्वेल्व क्वेश्चन आपके हो चुके हैं। थर्टीन क्वेश्चन देखो यहाँ पे आपकी जो लिक्विडिटी है इंडिया में, लिक्विडिटी को कौन मेंटेन करता है, लिक्विडिटी मेंटेन्ड बाई, तो लिक्विडिटी मेंटेन करता है आपका आरबीआई। कौन करता है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। यानी कि अगर आपका कैश वगैरह कहीं पे अपनी देश में कैश की अगर कमी चल रही है तो ये क्या करेगा, कैश को, कैश का जो छपाई है वो थोड़ी बढ़ा करके लिक्विडिटी बढ़ा देगा। फिर अगर इसे क्या करना होगा, अगर कैश ज्यादा हो गया तो ये अपना कैश क्या करेगा, वापस भी लेके आ जाएगा आरबीआई। ठीक है, तो ये काम करने का जो है इंडिया में किसके ऊपर है जिम्मा, आरबीआई के ऊपर है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, जिन बच्चों को थोड़ा सा टाइम कम है जिनके पास में, वो लोग इस वीडियो को टू एक्स पे लगा लो। यहाँ पर आपको स्पीड एडजस्ट करने का जहाँ पर होता है ना उसको टू एक्स पे लगा लेना, क्योंकि मुझे यहाँ पे चीजें आपको बहुत सारी बतानी है जो कि एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत टाइम तो वीडियो ले सकती है, I know कि वीडियो थोड़ी बड़ी हो जाएगी बट स्टिल आपके लिए बहुत ही ज्यादा यूजफुल है। ठीक है, चलो भैया फिर से देखते हैं अगला वाला क्वेश्चन आपका यहाँ पर वर्ण परिचय। यहाँ पे वर्ण परिचय किसने लिखी हुई है, ठीक है, क्या वर्ण परिचय किसके द्वारा लिखी गई है, तो ये लिखी गई है ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा। किसके द्वारा लिखी गई है, ईश्वर चंद्र विद्यासागर। अच्छा, अब इसके बारे में इंपॉर्टेंट बात क्या है, इन्होंने 1855 यानी कि 1855 में लिखी। और इस बुक में है क्या, तो इस बुक में जैसे आपको बंगाली लैंग्वेज बिल्कुल नहीं आती, तो इन्होंने क्या किया है, अल्फाबेट्स को इस तरीके से लिखा है जो जिसको कुछ भी नहीं आता वो बंगाली को बहुत आसानी से सीख सके। ठीक है, तो किसके द्वारा लिखी, ईश्वर चंद्र विद्यासागर के द्वारा। और इसमें अल्फाबेट्स वगैरह हैं और आपके जैसे किसी को नहीं आती है ना तो वो सीख सकता है, वर्ड्स हैं, फ्रेजेस हैं, कॉन्सोनेंट हैं, वॉवल हैं, ये सारी की सारी चीजें इसमें बांग्ला की दी हुई हैं। इसीलिए इनकी इसी बात से इंप्रेस होकर के जो अपने रविंद्रनाथ टैगोर है ना, इन्होंने इन्हें क्या बोल दिया है, मॉडर्न बांग्ला का फादर बोल दिया है। मॉडर्न बांग्ला का इन्होंने से क्या बोल दिया है, फादर बोल दिया है। बात समझ में आ गई, याद रहेगा ना ये बात। चलो अगले क्वेश्चन पे आते हैं, फटाफट से आओ भाई। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आपका ये रहा कि आपसे अब आर्टिकल का क्वेश्चन ये पूछी, जो आपका आर्टिकल नंबर 129 है उसमें क्या बताया गया है। अच्छा, अब ये ना अभी ये ये आर्टिकल नंबर 129 क्यों पूछ लिया, अभी आपने देखा होगा कि कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट बहुत ज्यादा न्यूज में रहा है। अभी एक वकील के ऊपर जो सुप्रीम कोर्ट के उनके ऊपर कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगा दिया गया, उनका नाम बताना कमेंट सेक्शन में, ठीक है। तो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट ये होता क्या है, और अभी आपको पता ही है जो अपना एक कॉमेडियन है उसका नाम मुझे याद नहीं आ रहा है, उसके ऊपर भी कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट लगाया गया। तो ये होता क्या है, तो जो सुप्रीम कोर्ट है ना उसके पास क्या पावर है सुप्रीम कोर्ट के पास कि वो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट भी लगा सकता है। कौन से आर्टिकल के तहत, आर्टिकल नंबर 129 के तहत। उसमें होता क्या है कि ये क्या कर सकता है, अपने पास में एक रिकॉर्ड रख सकता है। ये इसको ना कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड भी हम बोलते हैं, सुप्रीम कोर्ट को कोर्ट ऑफ रिकॉर्ड भी बोलते हैं। ये भी आपके आर्टिकल नंबर 129 में लिखा हुआ है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आएंगे फटाफट से। इस वाले क्वेश्चन में आपका पूछा गया है कि जो आपका चौरी चौरा कांड हुआ है, चौरी चौरा कांड कौन सा कांड हुआ था? चौरी चौरा कांड हुआ था ये जो आपका, ये कहां पर हुआ, कौन सी लोकेशन में हुआ आपका चौरी चौरा कांड? तो ये आपका हुआ था कहां पर? गोरखपुर में, ठीक है ना। कौन से जिले में हुआ था? गोरखपुर जिले में हुआ था। ये बात आपको यहाँ पर पता होनी चाहिए, कहां पर? गोरखपुर, गोरखपुर जिले में। और गोरखपुर कहां पर है अभी? उत्तर प्रदेश में है, यानी कि यूपी में है। लेकिन ब्रिटिश के टाइम पे आपको पता है ना यूपी का पूरा नाम क्या था? यूनियन प्रोविंस था। क्या नाम था पूरा नाम? यूनियन प्रोविंस था। तो यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, चौरी चौरा कांड कहां पर हुआ? तो यूनियन प्रोविंस में हुआ उस टाइम के हिसाब से। और जिला कौन सा था? गोरखपुर जिला था। इसमें क्या किया इन्होंने, जो आंदोलनकारी थे उन्होंने एक ट्रेन को जला दिया, जिससे कि गांधी जी बहुत ज्यादा गुस्सा हो गए थे, ठीक है। ये तो आपको पता ही होगा, बाकी ये बात मैंने आपको क्लैरिफाई कर दी है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो, यहाँ पर आपसे आपसे यहाँ पर पूछा गया जो आपका नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट था, नाइन्टी फर्स्ट कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट था, इसके अकॉर्डिंग जो आपके मिनिस्टर्स है ना, बात को समझना है यहाँ पे बड़े ध्यान से, जो आपका नाइन्टी फर्स्ट अमेंडमेंट था इसके अकॉर्डिंग जो आपका यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स होती है ना, यूसीएम समझते हो सभी लोग, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स यानी कि जो आपका केंद्रीय मंत्री परिषद होती है, यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स जो आपकी होती है, उसमें आपका क्या पूछा गया कि इसमें आपका नंबर ऑफ मिनिस्टर्स कितने होने चाहिए। मिनिस्टर्स के जो नंबर है ना वो इसमें क्या कर दिया गया, सीमित कर दिया गया है ना, कि इतने से ज्यादा मिनिस्टर नहीं हो सकते। तो कितने नहीं हो सकते भैया? फिफ्टीन परसेंट नहीं हो सकते जितने टोटल मिनिस्टर्स हैं। टोटल मिनिस्टर अगर आपके हंड्रेड हैं तो जो यूनियन काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स है ना उसमें आपके फिफ्टीन से ज्यादा मिनिस्टर्स नहीं बैठाए जा सकते, इसमें आपके और पीएम भी इंक्लूडेड होते हैं। बात मेरी समझ में आ रही है क्या? क्लियर है? चलिए अब फटाफट से नेक्स्ट वाले क्वेश्चन पे आ जाएंगे। तो देखो एटीन्थ क्वेश्चन यहाँ पे देखेंगे, आपका जो बजट ट्वेंटी ट्वेंटी आया था वहां से क्वेश्चन आया है कि आपका जो फिशरीज का जो आपका फिश एक्सपोर्ट होता है, क्या होता है, फिश एक्सपोर्ट होता है, उसको यहाँ पर टारगेट कितना करने का है, वन लाख करोड़ रुपीस का। वन लाख करोड़ करोड़ रुपीस का हम यहाँ पर अपना इसका एक्सपोर्ट को करने वाले हैं, फिश के एक्सपोर्ट को। तो ये टारगेट हम कौन से ईयर तक अचीव कर लेंगे, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया और ये बात आपकी बजट ट्वेंटी ट्वेंटी में कही गई थी, ठीक है। तो अगर ये क्वेश्चन पूछा गया तो बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन इन्होंने उठाया है। ईयर यहाँ पर पूछ लिया तो ईयर है टारगेटेड ट्वेंटी ट्वेंटी फोर से लेकर के ट्वेंटी फाइव, यानी कि दो हज़ार चौबीस पच्चीस में तक हमारा टारगेट है कि हम जो फिशरीज का एक्सपोर्ट है वो वन लाख करोड़ रुपीस तक अपना लेकर के जाएंगे। अगले क्वेश्चन पर आते हैं। तो देखो यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है, तो ये आपसे पूछा गया कि जो आपकी सुदर्शन झील है, ठीक है, कौन सी झील है, सुदर्शन झील है, इसका रेनोवेशन करवाया गया था। जो आपकी सुदर्शन झील है ना, इसका क्या करवाया गया, रिनोवेशन करवाया गया। जो आपकी लेक है, सुदर्शन लेक है ना, इसका क्या करवाया गया, रिनोवेशन करवाया गया। तो इसके रिनोवेशन के बारे में कौन से इंस्क्रिप्शन में हमें पता चलता है कि सुदर्शन झील के यानी कि सुदर्शन लेक का जो आपका रिनोवेशन है किसके द्वारा करवाया गया? पहली बात ये करवाया गया था स्कंद गुप्त के द्वारा। किसके द्वारा करवाया गया? स्कंद गुप्ता के द्वारा इसका रिनोवेशन करवाया गया। अब हमें कौन से यहाँ पर इंस्क्रिप्शन से ये पता चलता है कि इसका रिनोवेशन स्कंद गुप्त ने कराया था, तो ये हमें पता चलता है जूनागढ़, जूनागढ़ में आपका एक इंस्क्रिप्शन है, ठीक है, जूनागढ़ इंस्क्रिप्शन से हमें इसके बारे में पता चलता है। अब मुद्दे की बात यह है भैया, ये तो आपका क्वेश्चन आ गया, अब इससे रिलेटेड और क्या पूछा जा सकता है कि ये जो सुदर्शन झील यानी कि सुदर्शन लेक जो है ना, इसे बनवाया किसने था? ये तो रिनोवेशन करवाया इन्होंने, तो इसे बनवाया था चंद्रगुप्त मौर्य ने। किसने बनवाया था? चंद्रगुप्त मौर्य ने इसको बनवाया था। ऑल राइट, अच्छा अब चंद्रगुप्त मौर्य ने इसको बन, देखो हुआ क्या कि चंद्रगुप्त मौर्य ने इसका ऑर्डर दिया किसको? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने इसका ऑर्डर दिया जो इनके राजस्थान में, सॉरी जो इनके गुजरात में, गुजरात में जो इनके राज्यपाल यानी कि जो इनके गवर्नर थे चंद्रगुप्त मौर्य के, उनका नाम था पुष्यगुप्त वैश्य। क्या नाम था? पुष्यगुप्ता वैश्य इनका नाम था। और इन्होंने फिर इस लेक का यहाँ पर क्या करवाया, निर्माण करवाया। सुदर्शन का मतलब पता है क्या होता है? सुंदर, सुंदर झील, ठीक है ना, सुंदर पानी की झील, सुदर्शन का मतलब ही ये होता है। तो यहाँ पर चंद्रगुप्त मौर्य ने ऑर्डर दिया किसको? पुष्यगुप्त वैश्य को, कि तुम क्या करो, गुजरात में, गुजरात के गिरनार जिले में है ये, गुजरात के गिरनार जिले में तुम इस लेक का निर्माण कराओ। तो फिर इन्होंने उस टाइम पर इसका निर्माण कराया, फिर इसका रिनोवेशन स्कंद गुप्ता ने कराया जो कि गुप्ता डायनास्टी के किंग थे। और ये इंस्क्रिप्शन किसमें पता, पता चलता है हमको? जूनागढ़ से पता चलता है, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। तो देखो नाइनटीन्थ क्वेश्चन, अब इस क्वेश्चन में आपसे पूछा गया था यहाँ पे जो अपना फिश एक्सपोर्ट है, इंडिया का जो फिश एक्सपोर्ट है वो यहाँ पर आपका वन लाख करोड़ रुपीस, वन लाख करोड़ रुपीस करने का लक्ष्य है। और ये कब तक हम इस टारगेट को पूरा कर लेंगे, ये आपका बजट 2020 में बताया गया था। बजट 2020 यानी कि बजट 2020 में बताया गया। तो ये हम कब तक कर लेंगे? ये हम अचीव कर लेंगे अपना 2024 तक, ठीक है। दो हज़ार चौबीस पच्चीस का जो आपका बजट आएगा तब तक हम ये अपना टारगेट अचीव कर लेंगे, ठीक है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं, ट्वेंटियथ क्वेश्चन को देखेंगे यहाँ पर हम। इसमें आया था कि जो आपका ग्रोथ हार्मोन होता है ना, कौन सा हार्मोन होता है? जो आपका ग्रोथ हार्मोन होता है, ये कौन सी ग्लैंड यहाँ पर प्रोड्यूस करती है, ठीक है। तो ये करती है आपकी पिट्यूटरी ग्लैंड, ठीक है ना, पिट्यूटरी ग्लैंड, पिट्यूटरी ग्लैंड आपकी ये प्रोड्यूस करती है। और इसे हिंदी में क्या बोलते हैं, जो मेरा नाम है, ठीक है। तो ग्रोथ हार्मोन आपके किसके द्वारा प्रोड्यूस करी जाती है? पिट्यूटरी ग्लैंड के द्वारा प्रोड्यूस करी जाती है। अब यहाँ पर एक बात और, ये जो ग्रोथ हार्मोन होता है ना, इसको हम सोमा आ, देखो इसको हम किस नाम से जानते हैं, तो सोमैटोट्रोपिन के नाम से भी हम ग्रोथ हार्मोन को जानते हैं। यानी कि जो सोमैटोट्रोपिन जो कि ग्रोथ हार्मोन होता है, यानी कि जो बॉडी का डेवलपमेंट होता है, वो कौन से हार्मोन की वजह से होता है? सोमैटोट्रोपिन की वजह से। और ये कहाँ से निकलता है? पिट्यूटरी ग्रंथि यानी कि पीयूष ग्रंथि से निकलता है, ठीक है। क्लियर है मेरी बात, समझ में आया कि नहीं आया? चलिए अब आपका अगले वाले क्वेश्चन पे चलते हैं हम फटाफट से। ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन देखो, अब इसमें आपका देखना क्वेश्चन क्या पूछा गया कि जो आईसीसी टेस्ट रैंकिंग है, आईसीसी की जो टेस्ट रैंकिंग होती है ना, इसमें सेकंड रैंक किसको मिली है, इसमें सेकंड रैंक किसको मिली है? तो आईसीसी टेस्ट रैंकिंग में सेकंड रैंक है आपकी न्यूजीलैंड की, ठीक है। किसकी है? न्यूजीलैंड की है। अब यहाँ पर आपको पहली, दूसरी, तीसरी रैंक तो पता ही होनी चाहिए ना, तो सेकंड रैंक तो पता चल गई। अब पहली रैंक किसकी है? तो पहली है ऑस्ट्रेलिया की। पहली रैंक किसकी है भाई? ऑस्ट्रेलिया की है। दूसरी किसकी है? न्यूजीलैंड की है, ये लिखा हुआ है। अब तीसरी रैंक किसकी आएगी? तो अपना जो प्यारा भारत देश है उसकी तीसरी रैंकिंग है यहाँ पे। अगले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखो आपका, क्वेश्चन नंबर हम यहाँ पर 22 देखते हैं फटाफट से। यहाँ पर आपसे पूछा गया कि जो यूएन का आपका, देखो यूएन का आपका एक अवार्ड होता है यूएन मिलिट्री का, कौन सा अवार्ड होता है? Gender advocate of the year. यहाँ पर मैं लिख देता हूँ gender advocate, gender advocate of the year award. तो ये 2019 का किसको दिया गया? तो देखो ये दिया गया है जो अपनी इंडियन मेजर हैं, ठीक है, किसको दिया गया है? जो इंडियन मेजर हैं, और ये एक फीमेल इंडियन मेजर है, इनका नाम है सुमन गवानी। क्या नाम है इनका? सुमन गवानी नाम है, ये आपका गवानी है। तो इनको कौन सा अवार्ड मिला है? यूएन का gender advocate of the year 2019 का अवार्ड इनको यहाँ पर मिला हुआ है, ठीक है। तो ये बात आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। और इन्होंने यहाँ पर इन्हें क्यों मिला है? क्योंकि इन्होंने ना शांति काफी ज्यादा यहाँ पर इन्होंने सूडान में जाकर के, जो आपको, आपको पता भी सूडान साइड में का, शांति काफी कम रहती है, काफी पिछड़े लोग हैं वहां पर, तो वहां पर इंडिया की तरफ से एक ना एक सैन्य टुकड़ी जाती रहती है। तो यहाँ पर इन्होंने काफी अच्छा काम किया है इनके साथ, शांति सेना के साथ मिल करके, तो इसलिए इनको क्या दिया गया है? Gender advocate of the year का अवार्ड दिया गया है, ठीक है, क्लियर है। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा, अब आपका एक क्वेश्चन यहाँ पर ये पूछा गया था कि जो आपका आ, क्या बोलते हैं इसको, आ, ये वेट अ सेकेंड, यहाँ पर मैं पहले नीचे लेके आता हूँ। देखो यहाँ पर आपका पूछा गया कि इंडिया के सेकंड वाइस प्रेसिडेंट कौन से हैं, ठीक है, second vice president of India पूछ लिया भाई, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। यानी कि देखो आप लोग ना पहला वाला पढ़ के जाते हो, दूसरा या फिर अपना प्रेजेंट वाला, प्रेजेंट के पहले वाला एक, वो सब आप पढ़ के जाते हो, लेकिन यहाँ पर आपको प्रेसिडेंट, पीएम और वाइस प्रेसिडेंट ये सारे के सारे जितने नंबर है ना, सारे के सारे आपको यहाँ पर याद करके जाना है आपके आने वाले एग्जामिनेशन में, ठीक है। नहीं तो मैं आपको एक वीडियो अलग से प्रोवाइड करवा भी दूंगा कि आपको किस तरीके से प्रिपेयर करना है, फिर इनकी लिस्ट में क्या-क्या नाम है, ठीक है। तो फिलहाल यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा answer, Zakir Hussain. Second vice president कौन है भैया? जाकिर हुसैन है। कौन है? जाकिर हुसैन, ठीक है। कब से कब तक रहे? तो ये 1962 से 1967 तक रहे हैं वाइस प्रेसिडेंट। अब यहाँ पर पहले वाले तो एटलीस्ट आपको पता होनी चाहिए कौन है भाई, सर्वपल्ली राधाकृष्णन, जिनके, जिनके ऊपर हम क्या मनाते हैं, टीचर्स डे भी मनाते हैं, ठीक है। सर्वपल्ली राधाकृष्णन, क्या नाम है इनका? सर्वपल्ली राधाकृष्णन जी। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट वाला क्वेश्चन आपका ये रहा, देखो क्वेश्चन नंबर आपका ये कौन सा आ गया, अब ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन आ गया है। देखो ट्वेंटी फोर्थ क्वेश्चन में आपसे क्या बोला जा रहा है, देखेंगे ध्यान से।
अब देखो एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर अगेन फेस्टिवल से पूछ लिया, ट्राइबल फेस्टिवल होता है आपका एक येमशे फेस्टिवल, ठीक है, येमशे फेस्टिवल। अब ये जो फेस्टिवल है अगेन आपका एग्रीकल्चर से रिलेटेड है, यानी कि हार्वेस्ट से रिलेटेड है। तो पहले तो आपको ये पता होना चाहिए फेस्टिवल कौन से स्टेट का है, तो ये है आपका नागालैंड कोहिमा का, ठीक है। कौन से स्टेट का है ये आपका नागालैंड कोहिमा का है, ये तो पहली बात हो गई। अच्छा अब दूसरी बात एक और यहाँ पर ये जो फेस्टिवल है ना ये आपका एक हार्वेस्ट फेस्टिवल है। कैसे आप देखो मैंने आपको अभी समझाया था ना ऊपर, एक आपका प्री हार्वेस्ट फेस्टिवल होता है, एक आपका देखो एक होता है प्री हार्वेस्ट, ठीक है, और एक होता है पोस्ट हार्वेस्ट, यानी कि आपका एक फसल फसल की कटाई होने के बाद एक फसल की कटाई होने से पहले। तो ये जो येमशे फेस्टिवल है ना ये प्री हार्वेस्ट फेस्टिवल है, यानी कि फसल की कटाई होने से पहले ये मनाया जाता है कि हाँ भाई हमारी जो फसल है काफी बढ़िया होगी, इसलिए यहाँ पर ये फेस्टिवल को मना रहे होते हैं यहाँ के जो ट्राइब वगैरह हैं, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे आते हैं। अच्छा आप सेशन को अगर आपको अच्छा लग रहा हो लाइक जरूर करना और शेयर करते जाना, ठीक है, ये सारी की सारी चीजें करते रहा करो अपने आप। चलिए खैर इस क्वेश्चन को देखो, नेक्स्ट वाला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। तो एक क्वेश्चन आपका यहाँ पर पूछा गया था, वेट अ सेकंड, पेन क्यों नहीं चल रहा है ये, क्या हुआ इस पेन को, रुको। आ, देखो भाई अब इस क्वेश्चन देखो, देखो अब पेन चलने लगा। देखो यहाँ पर आपका क्या क्वेश्चन था, यहाँ पे हार्ट के, हार्ट आपका टू चैम्बर होता है, हार्ट आपका टू चैम्बर होता है किसका, ठीक है, ये आपसे क्वेश्चन पूछा गया था और ऑप्शन में आपके पास में फिश था, तो यहाँ पर आपका फिश तो राइट आंसर हो जाएगा। अब मैं आपको एक बात बताऊं, सीपीओ में आपका एग्जामिनेशन में, सीपीओ के एग्जामिनेशन में पूछा गया था एक क्वेश्चन कि क्रोकोडाइल का कितना चैम्बर हार्ट होता है, तो आपको ये भी पता होना चाहिए जो क्रोकोडाइल है उसका हार्ट होता है फोर चैम्बर्ड, ठीक है, जबकि जितने भी रेप्टाइल्स होते हैं उनका थ्री चैम्बर्ड होता है, जबकि क्रोकोडाइल भी एक आ, आपका रेप्टाइल है लेकिन ये एक्सेप्शन में आता है, इसका फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है, ठीक है। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, इस तरीके के क्वेश्चंस आपको ध्यान में रखने हैं, ठीक है। चलिए अगले वाले क्वेश्चन पे आते हैं फटाफट से।